Redmi 13C ग्यारह हजार रुपए में मिलने वाला सबसे बेकार फोन है। मुझे गलत मत समझो भाई, इसका डिजाइन भी बहुत बढ़िया है, डिस्प्ले भी बहुत अच्छी है, प्रोसेसर भी कमाल का है, 5G भी एकदम मस्त चलता है। चार दिन तक इस फोन को लगातार यूज करने के बाद मुझे इसके बारे में कुछ ऐसी अंदर की बातें पता चली हैं जो आपको भी पता होनी चाहिए अगर आप इस फोन को लेने की सोच रहे हो, वरना आपका
पैसा बर्बाद।
सबसे पहले दिक्कत है भाई इस फोन की डिस्प्ले के अंदर कि यूट्यूब में ना इसमें 4K में वीडियो नहीं देख सकते। लेकिन दिक्कत ये नहीं है भाई, असली मैटर ये है कि जो मैक्सिमम 1440p पे आप इसके ऊपर वीडियो चला पाओगे वो कभी कभार अटकती हैं, हर बार नहीं अटकती। जैसे मेरी इंटेंस टेस्टिंग के अंदर 10 में से कोई एक वीडियो अटक रही थी। हो सकता है कोई सॉफ्टवेयर की दिक्कत हो जो आगे आने वाले टाइम में redmi ठीक कर दे कोई अपडेट वगैरह के साथ। अगली दिक्कत है कि भाई ग्यारह हजार रुपये अगर खर्च करोगे ना तो आपको बहुत सारे फोन ऐसे मिल जाएंगे जिनके अंदर पंच होल डिस्प्ले मिलती है। फॉर एग्जाम्पल मोटो जी थर्टी टू आता है, उसके अंदर भी पंच होल डिस्प्ले है, साढ़े ग्यारह हजार का फोन है वो। लेकिन इसके अंदर मिलती है एक वाटर ड्रॉप नॉच जो फोन को थोड़ा सा 2017-18 वाली लुक देता है। लेकिन असली प्रॉब्लम ये नहीं है, प्रॉब्लम है स्क्रीन ब्लीडिंग। स्क्रीन ब्लीडिंग मतलब डिस्प्ले से कोई खून वून नहीं निकल रहा। आपने देखा होगा आईफोन्स के अंदर भी नॉच होती है और उनके अंदर तो भाई वाटर ड्रॉप और पंच होल नहीं, पूरी बेशर्मी के साथ इतनी मोटी नॉच होती है। लेकिन उनकी नॉच का जो कटआउट होता है, उसको जो काटा जाता है वो बहुत सफाई से किया जाता है। लेकिन इस फोन के साथ आप नोटिस करोगे कि जो बेजल्स का ब्लैक कलर है ना वो भी थोड़ा बहुत डिस्प्ले पे आता है। अगर बिल्कुल व्हाइट फोटो देखोगे ना इसकी स्क्रीन पे तो बिल्कुल साफ साफ दिख जाएगा आपको ये कालापन, और इसी कालेपन को अंग्रेजी में स्क्रीन ब्लीडिंग कहते हैं। ये प्रॉब्लम आती है जब फोन बन रहा होता है ना फैक्ट्री के अंदर, तो डिस्प्ले को जब अच्छे से चिपकाया नहीं जाता। चिपकना तो समझते हो तुम, जैसे तुम उससे चिपकते हो जो तुम्हें रिप्लाई नहीं देती। अगली दिक्कत भी भाई मेरे को इसकी डिस्प्ले से ही है। कितना गंदा आदमी हूं मैं, इस नन्ही सी जान के पीछे पड़ गया हूं। व्यूइंग एंगल्स थोड़े से बेटर हो सकते थे। ये चीज आपने लैपटॉप्स के अंदर काफी ज्यादा नोटिस करी होगी कि जब आप लैपटॉप के बिल्कुल सामने सामने बैठे होते हो तब तो एकदम बढ़िया कलर्स आते हैं, लेकिन जैसे ही लैपटॉप को थोड़ा सा टिल्ट करते हो तो एकदम काले काले से कलर हो जाते हैं। सेम दिक्कत भाई इस फोन के साथ है, जब आप इसको बिल्कुल सामने से पकड़ोगे तब तो बिल्कुल बढ़िया कलर आएंगे, लेकिन जैसे ही थोड़ा टिल्ट करोगे तो डल होने शुरू हो जाते हैं कलर्स। अगर बिल्कुल लाल लाल टमाटरों की वीडियो देख रहे हो ना तो फोन को थोड़ा सा टेढ़ा करते ही वो टमाटर थोड़े से सड़े हुए लगने लग जाएंगे। बाकी डिस्प्ले एकदम स्मूथ है भाई, बड़ी डिस्प्ले है, स्मूथ है और एकदम चलाने में बहुत मजा आता है। अगली वेदना है मुझे इसकी बैटरी से। बैटरी तो एकदम मस्त चलती है भाई इसकी, आराम से एक दिन चल जाएगी अगर आप नॉर्मल यूज करते हो, लेकिन इस बैटरी को वापस चार्ज करने में बहुत समय लग जाता है। और ऐसा नहीं है कि ये फोन फास्ट चार्ज नहीं हो सकता, अठारह वॉट की चार्जिंग सपोर्टेड है, लेकिन जो डब्बे के अंदर चार्जर मिलता है वो सिर्फ दस वॉट का है। बहुत तकलीफ होती है।
जब आप योग्य हो और लोग आपकी योग्यता ना पहचाने।
लेकिन अगर आपके घर पे पहले से ही अट्ठारह वॉट का चार्जर पड़ा हुआ है तो कोई दिक्कत परेशानी नहीं होने वाली। अगला कलेश है इसके कैमरा में, लेकिन ये कलेश फोन के अंदर नहीं है, आप में है। बताता हूं कैसे। 24 घंटे के अंदर दस हजार से भी ज्यादा फोटोज खींचने के बाद हमें एक बात बिल्कुल साफ साफ समझ में आ गई कि इस फोन के अंदर अल्ट्रा वाइड कैमरा नहीं है। अब यह दिक्कत फोन के अंदर नहीं है भाई, फोन पहले से ही बेचारा ग्यारह हजार रुपए का है, वो वैसे ही इतना सब कुछ दे रहा है। लेकिन अगर आप ऐसे बंदे हो जो थोड़ा घुमक्कड़ ज्यादा है, शाम होते ही घर पे बैठा नहीं जाता और हर सर्दियों में पहाड़ों पे जाने की इच्छा होती है, तो ये फोन आपके लिए नहीं है भाई, क्योंकि पहाड़ों की अच्छी फोटो अल्ट्रा वाइड में ही आती है, और इस फोन के अंदर अल्ट्रा वाइड कैमरा है नहीं। लेकिन अगर आप थोड़े शर्मीले टाइप के बंदे हो, जिसे पहाड़ों से ज्यादा अपने कंबल के अंदर घुस के बैठना पसंद है, तो ये फोन आपके लिए बिल्कुल परफेक्ट है। पर एक बात अगर सीरियसली बताऊं तो Redmi ने अगर अल्ट्रा वाइड कैमरा नहीं भी दिया तो कोई बात नहीं, लेकिन इसका जो फ्रंट कैमरा है वो कम से कम आठ मेगापिक्सल का तो देना चाहिए था, क्योंकि जो पांच मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा है ना इसका, वो उतना कुछ खास तो है नहीं। अगला अवसाद ये है कि इस फोन के अंदर थोड़ी साफ सफाई की कमी है। हाँ मैं मानता हूं कि ठंड के अंदर नहाने का उतना ज्यादा मन नहीं करता, लेकिन ये फोन तो कुछ ज्यादा ही मैला है। फालतू के ऐप्स भाई बहुत सारे हैं इसके अंदर, जो इसकी स्टोरेज को तो भर के रखते ही हैं, लेकिन वो बेकार बेकार की नोटिफिकेशन भी भेजते रहते हैं पूरा दिन। तो फोन खरीदने के बाद पहले आराम से एक आधा घंटा लगाना पड़ेगा बैठ के इसको पूरा खाली करने के लिए। पर Redmi वालों आप अकेले नहीं हो, आईफोन वालों का भी यही हाल है। मेरे को लग रहा था कि जब मैं नोट सेवन प्रो से अपने आईफोन 13 के ऊपर शिफ्ट हुआ तो भाई एकदम क्लीन क्लीन होगा, लेकिन मेरे नोट सेवन प्रो के अंदर जितने ब्लोटवेयर्स थे ना, उससे कहीं ज्यादा तो मेरे आईफोन के अंदर थे। हाँ बेकार की नोटिफिकेशन नहीं आती वो अलग बात है। इसीलिए तो भाई शाहरुख खान सर भी कोई Redmi iPhone कुछ नहीं यूज करते, सैमसंग का ए सीरीज का फोन यूज करते हैं। इस फोन के बारे में कोई भी और प्रश्न या क्वेश्चन या सवाल हो तो वो कमेंट करके पूछ लेना।